एक बार एक बच्चे ने अपने पापा से पुचा पापा मेरी लाइफ की क्या वेल्लियू है तब ही पापा ने कहा अगर तुम सच में अपनी जिन्दगी की कीमत समझना चाहते हो तो मैं तुम्हें एक पत्थर देता हूँ इस पत्थर को लेकर मार्केट में चले जाना और अगर कोई इसकी प्राइस पुचे तो कुछ मत कहना बस अपनी दो उंगली खड़ी कर देना वो लड़का मार्केट गया वो कुछ देर तो वहाँ एसे ही बेठा रहा लेकिन कुछ देर बाद ही एक बोड़ी ओरत उसके पास आई और उस पत्थर का प्राइस पुचने लगी वो लड़का एक्दम चुप रहा उसने कुछ नहीं कहा और अपनी दो उंगलियां खड़ी करती तब भी वो बुड़ी ओरत बोली 200 रुपे ठीक है इस पत्थर को मैं तुमसे खरीद लूँगी वो वच्चा एक्दम से शो पे देने के लिए तयार थी पापा ने कहा इस बार तुम इस पत्थर को म्यूजियम में लेकर जाना और अगर को इसका प्राइस पूचे तो कुछ मत कहना बस अपनी दो उंगलियां खड़ी करती वो लड़का म्यूजियम में गया और वहाँ पर एक आदमी की नजर उसके ह 20,000 रुपे देने को तयार हूं ये पत्थर तुम मुझे दे दो वो लड़का फिर से चोप गया और जाकर अपने पापा से कहा पापा म्यूजियम में मुझे एक आदमी मिला था और इस पत्थर के 20,000 रुपे देने को तयार था तब उसके पापा ने कहा अब मैं तुम्हे आखरी जगा पेशने जा रहा हूं और अब तुम्हे जाना है किमती पत्थरों की दुकान हो और अगर वहाँ पर भी कोई प्राइस पूछे तो कुछ मत कहिना बस अपनी दो उगलियां खड़ी कर देने वो लड़का चलती से किमती पत्थरों की दुकान पर गया और उसने गौट इस पत्थर की तलाश में मिन अपनी पूरी जिंदगी गुजार दी कहां से मिला है पत्थर और क्या वाईस है इसका कितना लोग है तुम इस पत्थर के लिए वो बच्चा तब भी चुप रहा और अपनी दो उगलियां खड़ी कर दी तभी वो बुड़ा आदमी ब अपने को तयार है तब यह उसके पापा ने कहा क्या तुम अब समझे अपनी लाइफ की एल्यू आपकी लाइफ की वेल्यू इस बात पर डिपेंड करती है कि आप अपने आपको कहां रखते हैं यह आपको डिसाइड करना है कि आपको 200 रुपे का पथर बनना है या फिर 200 रुपे का, जिन्दगी में कैसार ऐसे लोग होते हैं, जो आप से बहुत प्यार करते हैं, उनके लिए आप सब कुछ हैं, और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, जो आपको सिर्फ एक वस्तोग रुपे उप्योग करेंगे, उनके लिए आप कुछ भी नहीं हो, ये आप के ओपर डिपेंड करता है, कि आपकी लाइक की वेल्यूड क्या होगी?